हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Board Solution पे। आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर द्वारा जारी अक्टूबर माह के असाइनमेंट कक्षा बारहवीं के राजनीति विज्ञान यानी Political Science के सभी प्रश्नों के उत्तर देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से आपको क्वेश्चंस पूछे गए। इसके पहले कक्षा बारहवीं के क्लास ट्वेल्थ के सभी विषयों के असाइनमेंट के आंसर कंप्लीट हो चुके हैं। यदि आपके कोई असाइनमेंट के आंसर छूट गए, आपने नहीं लिखे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप सभी विषयों के असाइनमेंट के आंसर कंप्लीट कर सकते हैं। या फिर आपको पूरे प्लेलिस्ट में ऐड है वीडियोस, प्लेलिस्ट की भी आपको देख सकते हैं, चैनल पर जाकर देख लीजिए, जिससे आपको सारे असाइनमेंट के आंसर्स कंप्लीट कर सके। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। दोस्तों में अभी तक वीडियो शेयर नहीं है तो शेयर कर दीजिए। साथ ही चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको क्लास ट्वेल्थ के आपके जितने भी असाइनमेंट है उन सभी का कंप्लीट रूप से सॉल्यूशन मिल सके। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। चलिए प्रश्न क्रमांक एक है, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की भूमिका का परीक्षण कीजिए। ठीक है, कोई छह यहाँ पर आपको लिखना है तो इसमें देखेंगे हम। ठीक है, इसके बाद दूसरे क्वेश्चन है, इनको भी हम सारे क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। चिपको आंदोलन वगैरह आपको पूछा गया, एक बुक से भी आपको एक डायग्राम दिया गया, इसमें भी आपको बताना है। सभी प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं इनके आंसर से। इसकी यदि आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, सॉल्यूशन पीडीएफ, तो आपको गूगल पे जाना है, गूगल पे सर्च करना है। क्या सर्च करोगे आप? डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट बोर्ड जानकारी डॉट कॉम, जहाँ पर आपको सारे विषयों की क्लास ट्वेल्थ के सीजी बोर्ड के असाइनमेंट की पीडीएफ मिल जाएंगे। ठीक है, बोर्ड जानकारी डॉट कॉम पर। चलिए आंसर देख लेते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की भूमिका का परीक्षण कीजिए। इसमें हम क्या देखेंगे, भारत ने संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्य एवं सिद्धांतों का क्या करा, लगातार समर्थन किया तथा विशेष रूप से शांति स्थापना के क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र चार्टर के लक्ष्यों को कार्यान्वित करने में महत्वपूर्ण रूप से योगदान भी दिया है। संयुक्त राष्ट्र के भूतपूर्व महासचिव कोफी अन्नान के अनुसार पिछले दशकों में भारत ने अपनी सरकार के प्रयासों तथा भारतीय विद्वानों, सैनिकों एवं अंतर्राष्ट्रीय सिविल कर्मचारियों के माध्यम से राष्ट्र संघ में प्रचार योगदान दिया। ठीक है, प्रचार में योगदान दिया है। भारत विकासशील देशों की ओर से संयुक्त राष्ट्र के एजेंडा को आकार देने में इसकी सहायता करने में सबसे प्रखर आवाजों में से एक रहा है और इसके सशस्त्र बलों का अनुभव और व्यावसायिकता बार बार संयुक्त राष्ट्र की शांति स्थापना से संबंधित अभियानों में अमूल्य साबित हुआ है। ठीक है, विगत वर्षों में भारत ने संयुक्त राष्ट्र को ऐसे मंच के रूप में दिखा है जो अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा के गारंटर के रूप में भूमिका निभा सकता है। वर्तमान में भारत में विकास एवं गरीबी उन्मूलन, जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद, जल दस्युता, निशस्त्रीकरण, मानवाधिकार, शांति निर्माण और शांति स्थापना की बहुपक्षीय वैश्विक चुनौतियों की भावना में संघर्ष करने के लिए संयुक्त राष्ट्र प्रणाली को सुदृढ़ करने का प्रयास किया है। भारत ने अपने गठन के वर्षों से ही असमानता और उपनिवेशवाद के खिलाफ मुखर होकर और शांति बनाए रखने वाले मिशनों में सक्रिय भाग लेकर संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्य में बहुत योगदान दिया है। इसके अलावा यह दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र भी है और अपनी वैश्विक शक्तियों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय सहयोग जिम्मेदारियों का प्रबंधन करने की क्षमता रखता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यानी इंपॉर्टेंट वाली चीज यहाँ पर यह है कि भारत, यहाँ पर आप क्या लिखोगे, भारत लिखोगे। ठीक है, भारत संयुक्त राष्ट्र में लोकतंत्र हासिल करने के लिए लगातार संघर्ष कर रहा है। भारत सबसे शुरुआती हस्ताक्षरकर्ताओं में से एक था जब नस्लीय भेदभाव के सभी रूपों के उन्मूलन पर कन्वेंशन को अपनाया गया था और दक्षिण अफ्रीका में नस्लीय भेदभाव के खिलाफ सबसे मुखर था।
ठीक है, नस्ली भेदभाव क्या हुआ था यहाँ पर, गोरे और जो श्वेत अश्वेत चलता है वो भी बहुत बड़ा यहाँ पर चल रहा था। नेल्सन मंडेला आपने नाम सुना होगा, जहाँ पर वो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें कोशिश की कि यहाँ पर ये भेदभाव को खत्म किया जा सके। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र में सुधार का अर्थ है सुरक्षा परिषद के ढांचे में बदलाव। इस कथन का आपको सत्यापन करना है, क्या है करेक्ट जो कथन कहा गया है सुरक्षा परिषद के ढांचे में बदलाव क्या सही है और है तो किस हद तक, ठीक है, आपको क्वेश्चन में करना। तो आंसर लिखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ में सुधार का अर्थ है सुरक्षा परिषद के ढांचे में निश्चित रूप से बदलाव। सुरक्षा परिषद में वर्तमान में कुल पंद्रह सदस्य हैं, जिनमें दस क्या होते हैं, अस्थायी होते हैं और पांच केवल स्थायी है, मतलब आप पांच यहाँ पर जो है वो संख्या निश्चित है, लेकिन दस जो है वो चेंजेस हो सकते हैं। इन पांचों देशों को किसी भी प्रस्ताव पर वीटो शक्ति का प्रयोग करने का अधिकार है, अतः इनका सुरक्षा परिषद में आधिपत्य है। उपरोक्त कथन बिल्कुल सत्य है, मतलब एकदम हम ट्रू बता रहे हैं इस कथन को। तो संयुक्त राष्ट्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग सुरक्षा परिषद है, अतः इसके ढांचे में बदलाव ही संयुक्त राष्ट्र में सुधार करना है। विश्व की पांच बड़ी शक्तियां शक्तियों को इसमें अस्थायी सदस्यता और बीस अन्य महत्वपूर्ण देशों को केवल अस्थायी सदस्यता दी जाती है। मेरे विचार से विश्व की बदलती परिस्थितियों में इस अंग का परिवर्तन होना चाहिए। स्थायी सदस्यों की संख्या पाँच से बढ़ाकर कितनी कर देनी चाहिए, पच्चीस चाहिए, और अस्थायी की बीस से बढ़ाकर छत्तीस कर देनी चाहिए, मतलब ट्वेंटी फाइव और थर्टी सिक्स, तो कुल मेंबर की संख्या यहाँ पर बढ़ रही है। ठीक है, दोनों को प्लस करेंगे तो यहाँ पर कितनी हो जाएंगी संख्या दोनों को, देखिए सिक्सटी वन यहाँ पर मैक्सिमम संख्या हो जाएगी, मतलब पहले संख्या सिर्फ पंद्रह थी, इसमें से पांच यहाँ पर स्थायी थे और बाकी अस्थायी, तो ऐसी संख्या यहाँ पर बढ़ाने के लिए की जा रही है। ठीक है, कुल बावन सदस्य राष्ट्र मिलकर क्या करे, विशेष बहुमत से प्रस्ताव मंजूर करे जिन पर विचार विमर्श सुरक्षा हो, और इस प्रकार से बहुमत का अर्थ कुल बावन सदस्यों की तीन बटे चार बहुमत हो सकती है, तीन चौथाई की बात हो रही है। ठीक है, तो ये आपको इसमें लिख लेना है, बहुमत किस प्रकार से कर सकते हैं। सुरक्षा परिषद के स्थायी तौर पर अंतर्राष्ट्रीय शांति सेना बनानी चाहिए, जिसमें प्रत्येक सदस्य राष्ट्र अपने क्षेत्रफल और जनसंख्या के आधार पर मानवीय और अन्य सहयोग दे सके। ठीक है, ये हो जाएगा आंसर। इसके बाद थोड़ा सा आप इसमें लिख देंगे मानवाधिकारों की रक्षा, लोकतंत्र की स्थापना, उसका विस्तार और उसको गहरा बनाने के लिए लोकतंत्र के राज्यों को आगे आना चाहिए, आगे आकर इसके लिए प्रयास और अवसर खोजने चाहिए, जिससे यहाँ पर सब कुछ चेंजेस कर सकते हैं, लोकतंत्र की स्थापना बहुत अच्छे से की जा सके। तो ये प्रश्न क्रमांक दूसरे का उत्तर हो जाएगा। अगले देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन। प्रश्न क्रमांक तीन के उत्तर देखने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से कर लीजिए, ताकि आपको Class 12th के जितने भी आपके सभी विषयों के असाइनमेंट है कंप्लीट हो चुके हैं वो भी मिल सके, प्रॉपर रूप से सारे असाइनमेंट के आंसर आप कंप्लीट कर सके, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अभी तक वीडियो शेयर नहीं करा है तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फ्रेंड सर्कल ग्रुप में सभी को वीडियो शेयर कर दीजिए, जिससे आपके सभी फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके और वो अपने असाइनमेंट के आंसर्स को अच्छे से कंप्लीट कर सके। पीडीएफ के लिए गूगल पे जाएंगे, गूगल पे सर्च करोगे W W dot board Jankar dot com, जहाँ पर पीडीएफ अवेलेबल है पीडीएफ फॉर्मेट में, तो आप जाकर वहां से देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो।
ठीक है, तीसरा क्वेश्चन क्या है, चिपको आंदोलन क्या है, विस्तार से इसका वर्णन कीजिए। चिपको आंदोलन एक पर्यावरण रक्षा का आंदोलन था। यह भारत के उत्तराखंड राज्य, तब उत्तर प्रदेश का भाग था, वर्तमान में जो है अलग भाग है। इसमें किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए किया था। वे राज्य के वन विभाग के ठेकेदारों द्वारा वन कटाई का विरोध कर रहे थे, यानी पेड़ों को काटने से बचाना चाहते थे और उन पर अपना परंपरागत अधिकार जता रहे थे। यह आंदोलन तत्कालीन उत्तर प्रदेश के चमोली जिले में सन उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रारंभ हुआ। एक दशक के अंदर यह पूरे उत्तराखंड क्षेत्र में फैल गया था। चिपको आंदोलन की एक मुख्य बात यह थी कि इसमें किसने भाग लिया, ज्यादातर स्त्रियों ने भारी संख्या में भाग लिया था। इस आंदोलन की शुरुआत 1970 में भारत के प्रसिद्ध पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा, कामरेड गोविंद सिंह रावत, चंडी प्रसाद भट्टा तथा श्रीमती गौरा देवी के नेतृत्व में हुई थी। यह भी कहा जाता है कि कामरेड गोविंद सिंह रावत ही चिपको आंदोलन के व्यवहारिक पक्षधर थे। जब चिपको की मार व्यापक प्रतिबंधों के रूप में स्वयं चिपको की जन्मस्थली की घाटी पर पड़ी, तब कामरेड गोविंद सिंह रावत ने झपटो छीनो आंदोलन को दिशा प्रदान की। याद रखिए, यह आंदोलन भी महत्वपूर्ण है। चिपको आंदोलन वनों का व्यवहारिक कटान रोकने और वनों पर आश्रित लोगों के वन अधिकारों की रक्षा का आंदोलन था। रेडी में 2400 से अधिक पेड़ों को काटा जाना था, इसलिए इस वन पर और विभाग ठेकेदार जान लड़ाने को तैयार बैठे थे, जिससे गौरा देवी जी के नेतृत्व में रेडी गांव की 27 महिलाओं ने प्राणों की बाजी लगाकर असफल कर दिया था। उन्होंने सामने आ गए कि हम पेड़ों को काटने नहीं देंगे और पेड़ों से चिपक गए थे। ये आपको पता होगा अच्छे से, चिपको आंदोलन बहुत व्यापक रूप से हुआ था, जिसमें बहुत सारे लोगों की जान भी गई थी और बहुत अच्छा था ये, लेकिन इससे पेड़ों को बचाने के लिए बहुत अच्छी पहल की गई थी। ठीक है, चलिए प्रश्न क्रमांक चार देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या बता रहा है आपके पाठ्य पुस्तक में, प्रश्न क्रमांक कितना है, पृष्ठ क्रमांक सॉरी पेज नंबर 120 है। इसमें एक कार्टून दिया गया है, इस चित्र को ध्यानपूर्वक देखना है और बताना है क्या मानव पृथ्वी को बचाना चाहता है, क्या पृथ्वी की सुरक्षा को लेकर धनी और निर्धन देशों के नजरिए में अंतर है। आपको इस पर एक डिटेलिंग भी देनी। ठीक है, एक चित्र देख सकते हैं आप, इसमें क्या लिख रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पर बड़े लोग बोल रहे हैं क्या आप इस ग्रह को बचाना चाहते हैं तो अपने हाथ उठाएं। तो यहाँ पर देखिए कुछ देश ऐसे जो यहाँ पर आ, कुछ चीज़ों में अंतर रखते हैं, जैसे धनी और गरीब की बात करें तो उनका नजरिया बहुत अलग है पृथ्वी को देखने का। ठीक है, पृथ्वी की सुरक्षा को भी लेकर दोनों देशों के अंतर आता है। जैसे कि यहाँ पर चित्र बड़ा तो हम क्या समझ सकते हैं कि यहाँ पर थोड़े अमीर देश की बात हो रही है, यानी इसके पास बहुत पैसे हैं, जबकि यहाँ गरीब देश है, जैसे हम साइज में यहाँ पर बताया गया तो इस कार्टून से आपको इतना समझ में आ रहा है। ठीक है, चलिए इसका उत्तर देखते हैं। चलिए, तो आपने चित्र में क्या देखा, ऊपर हमने देखा कि पर्यावरण को लेकर उत्तरी और दक्षिणी गोलाई के देशों के रवैये में थोड़ा अंतर है, क्योंकि चित्र से ही मैंने आपको बता दिया है, थोड़ा सा यहाँ पर इनके साइज में अंतर इसलिए बनाया गया है। उत्तर के विकसित देश पर्यावरण के मसले पर उसी रूप में चर्चा करना चाहते हैं जिस दशा में पर्यावरण आज मौजूद है। यह देश है कि पर्यावरण के संरक्षण में हर देश की जिम्मेदारी बराबर हो। दक्षिण के विकासशील देशों का तर्क है कि विश्व में परिस्थिति को नुकसान अधिकांशतः या विकसित देशों के औद्योगिक विकास से पहुंचा। यदि विकसित देशों ने पर्यावरण को ज्यादा नुकसान पहुंचाया तो उन्हें इस नुकसान की भरपाई को जिम्मेदारी भी ज्यादा उठानी चाहिए, क्योंकि उन्होंने नुकसान पहुंचा तो उनकी जिम्मेदारी है कि पर्यावरण को वो प्रदूषित होने से बचाए।
ये आगे ऐसी कोई भविष्य में घटना ना करे। इसके अलावा विकासशील देश अभी औद्योगिकरण की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं और जरूरी है कि उन पर भी प्रतिबंध ना लगे जो विकसित देशों पर लगाए जाने हैं। इस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय पर कानून के निर्माण, प्रयोग और व्याख्या में विकासशील देशों के विशिष्ट जरूरतों का ध्यान रखा जाना चाहिए। सन उन्नीस सौ बयानवे में हुई पृथ्वी सम्मेलन में इस तर्क को मान लिया गया और इसे ही परंतु अलग अलग जिम्मेदारियों का सिद्धांत कहा गया। इस संदर्भ में रियो घोषणा पत्र का ही धरती के पारिस्थितिकी अखंडता और गुणवत्ता की बहाली, सुरक्षा तथा संरक्षण के लिए विभिन्न देश विश्व बंधुत्व की भावना से आपस में सहयोग करेंगे। पर्यावरण के विश्वव्यापी अपक्षय में विभिन्न राज्यों का योगदान अलग अलग है। इसे देखते हुए विभिन्न राज्यों की साक्षी परत अलग अलग जिम्मेदारियां होगी। विकसित देशों के समाजों का वैश्विक पर्यावरण पर दबाव ज्यादा है और इन देशों के पास विपुल प्रौद्योगिकी एवं वित्तीय संसाधन है। इसे देखते हुए टिकाऊ विकास के अंतर्राष्ट्रीय के प्रयास में विकसित देश अपनी खास जिम्मेदारी स्वीकार करते हैं। अपनी क्षमता के अनुरूप पर्यावरण के अक्षय में अपनी हिस्सेदारी के आधार पर जो है इन्होंने प्रयास किए और नियम आचार को स्वीकार करने वाले देश इस बात पर सहमत थे कि ऐतिहासिक रूप से भी और मौजूदा समय में भी ग्रीन गैसों के ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में सबसे ज्यादा हिस्सा विकसित देशों का ही है। देखिए, यह बात भी हो गई कि विकासशील देशों का प्रति व्यक्ति उत्सर्जन अपेक्षाकृत कम भी है, क्योंकि विकसित देश नहीं है, वो विकासशील हो रहे हैं, जैसे चीन और भारत। ये विकासशील देशों को क्योटो प्रोटोकॉल को बाध्यताओं से अलग रखा गया। क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, ठीक है। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में हमने कक्षा बारहवीं राजनीति विज्ञान यानी ट्वेल्थ पॉलिटिकल साइंस के सभी प्रश्नों के उत्तर देके सीजी बोर्ड असाइनमेंट। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, आपने लाइक नहीं करा हो तो, और साथ ही चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको सारे प्रॉपर असाइनमेंट मिल सके। इसके अलावा अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें सभी वीडियोस को, और क्लास ट्वेल्थ के सारे असाइनमेंट कंप्लीट हो चुके हैं। यदि आपका कोई असाइनमेंट छूटा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए वहां से वीडियोस को देख लीजिए, या फिर प्लेलिस्ट की लिंक है, प्लेलिस्ट में सारे विषयों के वीडियोस ऐड है क्लास ट्वेल्थ के, आपको जिस भी विषय का वीडियो चाहिए उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.